तो आज मैं आपको उस विषय में भी बताऊंगा कि माला अगर आपके हाथ से छूट जाती है तो आपको क्या करना है, और माला अगर छूट जाती है तो ऐसी स्थिति में सावधानियां क्या होनी चाहिए, ये भी चीज़ें आज आपको मैं बताऊंगा। और साथ ही माला को चेतन कैसे किया जाता है वो भी मैं आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो ध्यान से सुनिएगा एक एक चीज़ को, ताकि बारीकी से आपको समझ में आए। तो सबसे पहला प्रश्न लेते हैं कि क्या एक ही माला से सभी देवताओं के मंत्र जाप किए जा सकते हैं? तो मैं इस बारे में मैं आपको बता दूं, देखिए मंत्र जाप आप कर सकते हैं, पर जब साधना की बात आती है, क्योंकि साधना में जो मंत्र जाप करते हैं संकल्प लेके इक्कीस दिन इकतालीस दिन, या एक विशेष देवता के लिए आप करते हैं, जैसे विशेष देवता जैसे माता दुर्गा के लिए आप कर रहे हैं, इक्कीस दिन के अनुष्ठान कोई है, इकतालीस दिन का कोई अनुष्ठान है, तो उसके लिए माता दुर्गा के हिसाब से जो है वो आपको माला लेनी होगी। उसी प्रकार से आप भगवान कृष्ण के लिए कर रहे हैं तो वैजयंती की माला आपको स्पेशल वैजयंती की माला से जाप करना है। भगवान शिव के लिए कर रहे हैं तो रुद्राक्ष की माला से ही आपको स्पेशल जाप करना है। या फिर भगवान विष्णु के लिए, भगवान कृष्ण या भगवान राम के लिए कर रहे हैं तो तुलसी की माला से ही आपको करना है। या माता लक्ष्मी के लिए करना है तो स्फटिक की माला आती है जो माता लक्ष्मी की मंत्र जाप के लिए प्रयोग की जाती है, स्फटिक की माला, उससे आपको जाप करना है। हनुमान जी की अगर आप मंत्र का जाप कर रहे हैं तो सबसे उत्तम है रुद्राक्ष की माला से आप जाप करें। और वैसे सबसे उत्तम रुद्राक्ष की माला होती है, और साथ ही चंदन की माला से भी आप जाप कर सकते हैं किसी भी देवता का। तो एक ही माला से जाप आप कर सकते हैं, पर विशेष अनुष्ठान में उसके हिसाब से, देवता के हिसाब से वस्त्र होते हैं। जैसे कि माता पीताम्बरा है, उनके लिए पीले वस्त्र होते हैं, हल्दी की जो माला होती है पीली वो होती है, पीले पुष्प चढ़ाए जाते हैं, पीली चीज़ें उनके जो पूजन में प्रयोग की जाती हैं, जैसे बेसन का लड्डू पीला हो गया, पीले पुष्प हो गए, पीला आसन हो गया। तो इस प्रकार से जब विशेष अनुष्ठान किया जाता है, विशेष पूजा की जाती है, उस समय देवता के अनुसार ही आपको सारी चीज़ें करनी होती हैं। अगला प्रश्न लेते हैं, माला को किस धागे में पिरोना चाहिए? तो देखिए कई बार क्या होता है, माला टूट जाती है तो कलावे में कई लोग पिरो देते हैं, कई लोग प्लास्टिक के धागे में पिरो देते हैं, तो ऐसा नहीं होना। माला को केवल कच्चे धागे यानी कच्चा सूत आता है, आप पूजा की दुकान पर बोलोगे जी कच्चा सूत हमें दे दो, तो कच्चे सूत में ही आप पिरोएं। और माला के बीच में गांठ होनी चाहिए, माला एक एक मनके के बीच में गांठें होनी चाहिए, तो माला को कच्चे के सूत में ही आपको पिरोना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, माला को कहाँ रख के जाप करें जिससे उन्हें अधिक फल की प्राप्ति हो। देखिए जिस प्रकार से किसी साधना को नदी के किनारे मंदिर में करने से या फिर किसी पवित्र तपोभूमि पर करने से उसका फल जो है वो अनन्य बढ़ जाता है, बहुत गुना बढ़ जाता है। उसी प्रकार से माला को अगर आप हृदय के पास रख के जाप करते हो तो उसका फल आपको बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मुख के करीब माला को ना रखें, पैरों के पास ज़्यादा माला को ना रखें, माला को हृदय के पास रखकर ही माला को जाप करें। चौथा प्रश्न है, माला जाप करते समय मंत्र जाप की गति कितनी होनी चाहिए? तो देखिए, जब आप मंत्र जाप करते हैं तो मंत्र जाप की जो गति है वो तो ना तो बहुत आराम से होनी चाहिए और ना बहुत जल्दी होनी चाहिए। एक मध्यम गति से आपको मंत्र जाप करना है। जैसे मैं आपको मंत्र जाप करके बता रहा हूँ, जैसे ओम नमः शिवाय है तो कह लूँगा ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। तो ऐसे तो बहुत टाइम भी लग जाता है, साथ साथ में जो एक एक जाप का कनेक्शन है, जो ऊर्जा है वो नहीं जुड़ पाती। तो उसमें आपको नॉर्मल जाप करना है। आप जल्दी जल्दी जाप भी नहीं, ओम नमः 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 ऐसा भी नहीं करना। ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय। इस प्रकार से एक मध्यम गति से ही आपको जाप करना है। अब अगला प्रश्न है, जाप के लिए सबसे उत्तम माला कौन सी है? तो देखिए, जाप के लिए सबसे उत्तम माला है रुद्राक्ष की। इस रुद्राक्ष की माला से आप किसी भी देवता का जाप आप कर सकते हो, उसका फल आपको प्राप्त होता ही होता है। अगला प्रश्न है, क्या जाप की गई माला को गले में धारण करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए? तो देखिए, मैं आपको बता दूं, माला और वो भी जाप की गई, जब आप उसे गले में धारण करते हैं तो शुद्धता का विशेष ध्यान रखा जाता है। आपने कई संतों को देखा होगा, वो गले में माला को धारण करके रखते हैं, पर वो शुद्धता का बहुत ख्याल रखते हैं। तो पहली बात तो जाप की गई माला जो है उसको गले में धारण आपको किस समय करना होता है वो मैं आपको बता दूं। जैसे ही आपने मंत्र समाप्त किया, मंत्र आपका खत्म हो गया, मंत्र जाप आपका पूर्ण हो गया, तो आप तुरंत उस माला को गले में धारण करें ताकि उस माला की ऊर्जा आपके शारीरिक और आत्मिक जो आत्मिक चेतना है उसमें वो घुल जाए। आपकी वो जो मंत्र की ऊर्जा है, जो माला की ऊर्जा है, वो आपके आत्मा में रम जाए। और लगभग 10 मिनट के लिए मंत्र के जाप अपने माला को गले में धारण करें, उसके बाद उस माला को मंदिर में रख दें। जब तक 10 मिनट तक माला आपके गले में धारण रहती है तब तक आपको अशुद्ध जगह नहीं जाना, लेटरिन बाथरूम या फिर गंदी जगह पर नहीं जाना, गंदे हाथ नहीं लगाना, यानी शुद्धता का पूर्ण ख्याल रखना है।
गले में जो माला आप धारण करते हैं वो एक अलग माला होती है, वो भी जागृत माला होती है, चैतन्य माला होती है, वो एक अलग माला होती है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। हालांकि मैंने आपको जैसे बताया कि कुछ लोग एक माला से जाप करते हैं, उसी को गले में धारण भी करते हैं, तो वो शुद्धता का अगर आप इतना शुद्धता का ख्याल रख सकते हैं कि आपके गंदे हाथ माला पे ना लगें, आपका शरीर अपवित्र ना हो, तो उस समय पर आपको गले की माला को ही आप जाप कर सकते हैं, उसी से आप धारण कर सकते हैं। अगला प्रश्न, माला अगर हाथ से छूट जाए और नीचे गिर जाए तो क्या करें? आपकी साधना, आपका जाप खंडित हो जाता है। तो देखिए, पहली बात तो ये, जब भी आप मंत्र जाप के लिए बैठें तो माला का तरीका आपका होना चाहिए, किस तरीके से आप पकड़ रहे हो वो तरीका आपको पहले सीखना होना चाहिए। दूसरी बात, माला जैसे हृदय के पास रख के आप जाप करते हो तो हृदय के पास माला रहती है तो माला के नीचे एक कपड़ा रख लें घुटनों के ऊपर, ताकि अगर माला गिरे तो वो पैरों को स्पर्श ना करे, और जितना मोटा कपड़ा रखें उतना बढ़िया रहेगा आपके लिए। तो अगर माला गिरेगी तो उस कपड़े पर गिरेगी, फिर आपको माथे से लगा के फिर दोबारा आप जाप शुरू कर सकते हो। अगर माला धरती पर गिरती है तो मैं आपको बता दूं, उस समय आपको दोबारा, क्योंकि जो आपने जाप किया है वो पूरा जाप धरती में समाहित हो जाता है, तो फिर आपको पुण्य उसको गंगा जल से धोकर, उसको अपने इष्ट देव के धूप दीप देकर, उसके बाद क्षमा याचना करके, उसके बाद दोबारा फिर शुरू से आपको मंत्र जाप करना होता है। शुरू से मंत्र जाप का मतलब ये नहीं कि आपने जितना किया है महीने में उतना शुरू से करना होगा, यानी जिस दिन आप मंत्र जाप कर रहे हो उस दिन आपने चाहे कितने ही मंत्र जाप कर लिए हो, उस समय फिर आपको शुरुआत से मंत्र जाप करना होगा। अगला है प्रश्न, माला अशुद्ध और खंडित कब होते हैं? देखिए, माला अशुद्ध और खंडित होते हैं, पहली बात तो जो अंगूठे के पास वाली जो उंगली होती है, जिसे गुरु उंगली कहते हैं, तर्जनी उंगली कहते हैं, वो अगर टच हो जाए मन को पर माला पर, तो माला शुद्ध हो जाती है, आपका जाप अशुद्ध हो जाता है। और या धरती पर गिर जाती है तो माला अशुद्ध हो जाती है। अब है अगला प्रश्न, माला को जागृत कैसे करें? तो देखिए, माला को जागृत के लिए मैंने हमारे चैनल पर आपको दो विधि बता रखी है। एक विधि है भावपूर्ण और एक विधि है जो एक हमारे धर्म ग्रंथों के आधार पर मैंने आपको बताई है। तो जो जागृत विधि है, जो भावपूर्ण विधि है, उसमें आपको कुछ नहीं करना होता, आपको पंचामृत लेना है। पंचामृत में आपको दूध, दही, देसी घी, शहद और शक्कर, ये पंचामृत बनाना है इससे। और पंचामृत से आपको उस माला को, और गंगा जल भी आपके पास होना चाहिए, पंचामृत को माला से स्नान कराना है माला को, उसके बाद में गंगा जल से स्नान कराना है हाथ में लेके, और आपको अपने इष्ट देव से प्रार्थना करनी है कि हे मेरे जो भी इष्ट देव हैं, इन इस माला से मैं आपका जाप करना शुरू कर रहा हूँ, कृपा करके इस माला को जागृत कीजिए, इसको चेतन कीजिए। उसके बाद उस माला को आप धूप दीप दिखाइए और एक रात यानी शाम को मंदिर में रख दीजिए, और फिर सुबह से आप उस माला को जाप शुरू कर सकते हैं। तो ये था माला को जागृत कैसे करें और माला से जुड़े जितने भी प्रश्न हैं। तो मुझे आशा है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप पहली बार हमारे चैनल shiv kripa पे हैं तो आपके सामने जो लाल कलर का बटन है सब्सक्राइब का, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
बेल आइकन को दबाइए, घंटे के निशान को, ताकि जो हम जानकारी डालें वो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। हमारा नया चैनल शिव सत्य, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे भी सब्सक्राइब कीजिए, उसके साथ भी जुड़ी, ताकि भक्ति और भक्ताई से जुड़ी जानकारियाँ आपको निरंतर प्राप्त हो। मैं बाबा भोलेनाथ से विनती करता हूँ कि बाबा कृपा करें, आप पर कृपा करें, आपके घर पर कृपा करें, आपके परिवार पर कृपा करें, आपके तमाम मनोरथों को पूर्ण करें। हम मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।